देश भर में 73 सवतंतर्ता दिवस को जोर शोर से मनाया गया। हिसार सीत महावी स्टेडियम में भी सवतंतर्ता दिवस का जिला सरियक करेकरम आयजित किया गया। कार्यक्रम में जन्स्वास्थे मंत्री डॉक्टर बन्वारी लाल ने ध्वजा रोहन किया। कार्यक्रम से पहले डॉक्टर बन्वारी लाल ने हिसार जिला सचीवाले में बने शहीदी समारक में पुश्प चकर अर्पित कर शहीदों को श्रधांज लिदी। सवतंतरता दिवस समारोह में विभिन स्कूलों के चात्र चात्राओं की तरफ से देश भक्ती से और प्रोथ प्रसूतिया पेश की गई सवतंतरता दिवस के कार्यकरम की शुरुवात में हल्की बरसात होने के बावजूद भी बच्चे पीटी करते रहे इस मौके पर डॉक्टर बन्वारी लाल ने चात्र चात्राओं के साथ साथ जीला के अधिकारियों और करमचारियों को भी सम्मानित किया डॉक्टर बन्वारी लाल ने अपने संबोधन में आर्टिकल 370 और 35A का जिक्र करते हुए कहा कि इस बार का सवतंतरता दिवस भारत के लिए और जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एहम है महापुरुशों का एक देश, एक विधान और एक प्रधान का सपना साकार हुआ है आज के प्रोग्राम के बरे में आज देटर वे सल्तांतरता दिवस भर में परदेश वास्यों को और देश वास्यों को बदाई देता हूँ और जिन सहीदों ने हमारी देश की आजादी के लिए जो अपने पूरे देश के लोगों को उनकी उज्वल भहुश्य की कामना करता हूँ आने वाला साली मंगल में हो और आज का ये जो सब्तंतरता दिवस अलग से ही है जो की जम्मू कस्मीर में धारा 370 और 35 एक और जो माननी नरंदर भाई मोदी ने देश के ग्रह मंतरी स्री अमित सहा ने खतम किया है उससे लोगों में और भी जोस है और देश में एकता और अखंडता का माहूल है और देश के लोग काफी खुशी मना रहे है सर्य युवाओं की लिए देश हर्यान सरकार ने भी युवाओं आयोग बनाए है ताकि युवाओं के जो भी उनकी सिक्षा की उनकी खेलिगे उसकी स्वास्त की चिंता करसके और युवा आगे बढ़ सकते झाल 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 झाल